Hi guys, welcome to my channel, welcome to SecretAastha. Just अभी मैं the power of subconscious mind book read कर रही थी, तो उसमें मुझे एक टॉपिक मिला जो मुझे लगता है कि ये टॉपिक शेयर मुझे करना चाहिए। सो ये टॉपिक है कि अपना जो ड्रीम पार्टनर है उसको किस तरीके से अट्रैक्ट करें। मीन्स कोई है जिसको अपना स्पेसिफिक पर्सन अट्रैक्ट करना है, कोई है जिसकी लाइफ में कोई नहीं है बट वो एक अननोन पर्सन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहते हैं या चाहती हैं। सो, उसके लिए the power of subconscious mind में एक जो ट्रिक दी है जो मुझे बहुत पसंद आई है, वो ट्रिक मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। मैं वो ट्रिक उनकी भाषा में तो आप लोगों के साथ एक्सप्लेन नहीं कर सकती, वरना कॉपीराइट आ जाएगा, क्योंकि ये बुक किसी और ने लिखी है और मैं इस बुक को पूरा एक्सप्लेन नहीं कर सकती। सो, मैंने इस बुक का ये टॉपिक मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो मुझे लगा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो इसमें लिखा गया है कि एक्चुअली इसमें एक कहानी है कि एक लेडी रहती है, ठीक है, काफ़ी ओल्ड एज की वो लेडी रहती है। तो वो बहुत मतलब लाइफ के एक स्टेज में आके उसको बहुत अकेलापन महसूस होता है। तो उस वो फिर ये ट्रिक लगाती है कि उस I mean जिसने ये बुक लिखी है the power of subconscious mind, वो उनको ये बताते हैं कि आपको किस तरीके से अपना ड्रीम लाइफ पार्टनर अगर चाहिए तो आप कैसे करें। उस लेडी ने ट्वेंटी वन डेज़ तक या फिर ट्वेंटी वन डेज़ से भी कम डेज़ तक, एक हफ्ते तक कुछ लाइंस बोलनी शुरू करी, यानी कि मैं अपने आ, मन में ये आ, निश्चय करती हूँ कि मेरे पास मेरा ड्रीम लाइफ पार्टनर आ चुका है और वो बहुत केयरिंग है, वो मुझे बहुत प्यार करता है और हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं। तो आप समझ रहे हैं कि उसने अपना लाइफ पार्टनर किस तरीके से अट्रैक्ट किया। उसने सारी चीज़ें प्रेजेंट टेंस में बोली, मीन्स जैसे कि उसकी लाइफ में ये लाइफ पार्टनर आ चुका है। तो ओवरऑल उस ओल्ड लेडी ने क्या किया, उस ओल्ड लेडी ने जो वो फ्यूचर में चाहती थी वो उसने अपने इस मोमेंट में क्रिएट करना शुरू कर दिया। मीन्स अपने आसपास उसने अपने शब्दों से जो एनर्जी यूनिवर्स को देनी शुरू करी कि मैंने अपने मन में अपने लाइफ पार्टनर को आकर्षित कर लिया है और वो ऑलरेडी मेरे पास है। इससे क्या हुआ कि यूनिवर्स में एनर्जी गई कि उसने वो पार्टनर अट्रैक्ट कर लिया है। और कुछ दिनों बाद जब वो लेडी ये कर रही थी, बोल रही थी, फिर अचानक से वो एक केमिस्ट की शॉप में गई, तो वहाँ पे उसको एक पर्सन मिला जो कि सेम उसकी एज का था, बिल्कुल उसके साथ उसकी वाइब्रेशन मैच हो रही थी। और तब जाके उसको ये एहसास हुआ कि यही वो पर्सन है जिसको मैं यूनिवर्स से मांग रही थी। तो फिर उन दोनों ने शादी करी और वो दोनों हैप्पीली मैरिड रहने लगे।
तो मैंने ये एग्ज़ाम्पल और ये एक रियल स्टोरी है क्योंकि the power of subconscious mind में और द सीक्रेट बुक में जो भी कहानियाँ हैं वो रियल लोगों की कहानियाँ हैं जो उन लोगों ने आ, आ, अपने एक्सपीरियंस शेयर करे हैं। तो इस बुक इस एग्ज़ाम्पल से ये पता चला कि अगर आप अपनी लाइफ में किसी पर्सन को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, मींस आपका अगर कोई लवर है या फिर अगर आपका कोई लवर नहीं है और आपकी आप शादी करना चाहते हैं, किसी आपकी कोई लिस्ट है कि आपका ड्रीम मैन या ड्रीम गर्ल इस तरीके की होनी चाहिए, तो आप सबसे पहले तो ये जानिए कि आपको चाहिए क्या। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि आपको चाहिए क्या। चाहिए का क्या मतलब होता है? चाहिए का मतलब ये नहीं कि उसके पास अच्छी सैलरी हो, अच्छा पैसा हो, अच्छा घर हो, गाड़ी, बंगला, कार, ये सारी चीज़ें सेकेंडरी होती हैं। लेकिन जो सबसे प्राइमरी चीज़ होती है, सबसे ज़रूरी चीज़ होती है, वो होती है कि आपको अपने लाइफ पार्टनर में क्या खूबियाँ चाहिए। तो पहले आप वो खूबियाँ देखें कि क्या खूबी आप चाहते हैं, उनकी एक लिस्ट बनाएं। वो लॉयल होना चाहिए, लविंग होना चाहिए, केयरिंग होना चाहिए, आपको रिस्पेक्ट दे, आपकी फैमिली को रिस्पेक्ट दे। जब आपकी पूरी लिस्ट तैयार हो जाए, पाँच से छः क्वालिटी जो आप अपने ड्रीम लाइफ पार्टनर में चाहते हैं या चाहती हैं, तो फिर आप अपने मन में आप ये बोलना शुरू कीजिए कि मैंने उस पर्सन को, आप किसी अननोन पर्सन को भी इस तरीके से अट्रैक्ट कर सकती हैं और किसी स्पेसिफिक पर्सन जो है आप उसको भी अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो आपको ये बोलना है कि मैंने अपने मन में उस इंसान को अपनी तरफ आकर्षित कर लिया है, वो मेरे लिए बहुत ईमानदार है, मुझसे बहुत प्यार करता है, मेरी और मेरी फैमिली की बहुत रिस्पेक्ट करता है और हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं। और इसी तरीके से आप अपने मन में कोई भी लाइन ऐड ऐड कर सकते हैं, आप जो सी भी क्वालिटी चाहते हैं, लेकिन ये चीज़ आपको डेली करनी है। और कुछ हफ्ते करने के बाद, यानी आप एक हफ्ता करने के बाद इस चीज़ को let go कर दीजिए, मीन्स हवा में उड़ा दीजिए। मैनिफेस्टेशन का एक सबसे बड़ा रूल है कि आप जो भी चीज़ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं उस चीज़ को आपको let go करना पड़ेगा। वो चीज़ आप पकड़ के नहीं रख सकते। मीन्स आप अगर law of attraction में कोई छोटी सी चीज़ भी अगर चाहते हैं कि वो आपकी लाइफ में आए, तो आपको उस चीज़ को एक टाइम के बाद छोड़ना ही पड़ेगा। मीन्स let go कर दीजिए और छोड़ दीजिए और यकीन के साथ छोड़िए कि जो चीज़ आपने मांगी है वो चीज़ आपके सामने ज़रूर आएगी। अगर किसी के भी इस वीडियो को लेके कोई डाउट्स हैं तो वो कमेंट करके पूछ सकते हैं। उनके आंसर्स मैं क्यू एंड एन वीडियो में दूंगी, क्योंकि इसके आंसर्स थोड़े डीप होंगे तो मैं कमेंट्स में नहीं लिख सकती कि बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इसलिए उनके आंसर्स स्पेसिफिक मैं अपने सेकंड पार्ट जो क्यू एंड ए वीडियो लाऊंगी उसमें दूंगी। सो जो भी डाउट है आप बेफिक्र होकर कमेंट्स में पूछ सकते हैं और जुड़े रहिए मेरे साथ। स्टे हैप्पी, स्टे ब्लेस। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पे।